आपको बता दें कि लोहारी गांफ के ग्रामीन विगत 120 दिन से विस्थापन करने की बाग को लेकर धरने पर बैठे थे एडियम के आदेश पर पुलिस ने आज सुभा 25 कर 15 मिनट पर टेंट में 16 ग्रामीनों को सद्धियम विकासनगर सद्धियम चकराता की मौझूदगी में एडियम शिफकुमार वर्नवाल का कहना है कि लोहारी के ग्रामीनों से कई बार बारता कर उठने के लिए कहा लेकिन ग्रामीनों ने नहीं मानी लगातार परियोजना बादिक होने के कारण उठा दिया है एडियम शिफकुमार वर्नवाल का कहना है कि 97% कारिये पूर हो चुका है कारिये को सुचारू रूप से चलाने के लिए ग्रामीनों को धर्नास तल से हटा दिया है आंदोलनकारी ग्रामिनों को कोट के आदेश अनुसार जो भी उचितकारवाई की जाएगी उधर ग्रामिनों का कहना है कि हमें विस्तापित क्या जाए अब हम कहां चाए ऐसे में सवाल उठता है कि सरकार को पहले इन लोगों को विस्तापित करना चाहिए था प्रशासन ने ऐसा ना करके जबरन उनको धर्नास्तल से हिरासत में लेकर सुद्धो वाला जेल भेश दिया वहीं दूसरी ओर लोहारी के ग्रामिनों में धर्नास्तल से जबरन उठा कर हिरासत में लेने पर आकुरुषित दिखाई दिये लोहारी गाव के महिलाओं ने शासन प्रशासन के इस तरह के रवये को दमनकारी बताते हुई चिताविद्धी है कि आप सभी ग्रामिनों को जेर में डालो ताकि हमें छत्तों मिलेगी हमारी पश्वों को भी हमारे साथ ले चलो पुलिस ने धरनास्तर में लगे टेंट को खाल एक साइट कर दिया और इसके दोनों और पैरिकेटिंग कर पी एसी और भारी पुलिस बल पहनात कर दिया बियूरो रिपोर्ट बिसीप आप लोग काम सुरू करने देजिए फिर मना किये तो इनकी गिरफतारी की गई है और कारी को प्राइब करेंगे और उसके बाद वहां से जो भी वेदिक करवाई होंगे उसको अमल मिलाईगे अगर उनमें हिम्मत ही थी तो हमें बुलाते हम कुछ करते क्या उनसे कोई भी मामला चुपचा बैठके नहीं किया जा सकता है अब मैं यह कहना चाहूँगी जब भारत एक डेमोक्रेटिव कंट्री है तो हर एक इनसान को धर्णा प्रदर्शन करने का पूरा हक है अब वो लोग इसाब कुछ ही नहीं सकते हैं वो हम लोग धर्णा प्रदर्शन जब अराम से कर रही थे तो उनको क्या प्रॉब्लम हो रही थी मैं यही कहना चाहूँगी कि जब कोई भी इनसान धर्णा करे या फिरेली निकाले वो हमें हाथ तक नहीं लगा सकते हैं तो वो हमारे गाउवालों को यहां से लेकर क्यों गए मेरे बाबा करदा यूटी पर थे तो वो उन्हें भी लेकर गए क्यों क्या उन्होंने आपका कुछ करा था अगर वो कुछ करते तो आप लेकर जाइए अगर उन्होंने जब कोई चोरी नहीं किये कुछ करा ही नहीं तो आप उन्हें लेकर क्यों गए हम अपने लिए हक्की लड़ाई कर रहे हैं उनका कुछ नहीं चीन रहे एक दिन यहां पर हमारे विधायक इसी जगापार उन्होंने वादा करा था कि 15 दिन के अंदर अंदर तुम्हें हम तुम्हारे गाउं के लिए विस्तापन करेंगे और 26 जनवरी 2021 को मदू चोहान पलान खेडा क्रशर प्लैनर के पास आई थी और वहां से चोरी छुपे वापस चली गई क्या उनमें हमें छेलने की हिम्मत नहीं थी हम अपने हक के लिए लड़ाई करते हैं उनसे उनका कुछ नहीं छीनते हैं तो वो हमें हमारे गाउं के लिए जमी नहीं रहे सकते हैं मैंने पहले भी कहा था हम हाथ पर हाथ धरे कुछ नहीं कर सकते हैं हमारे विधायक मुन्ना सिंग चोहान जी हमारे साथ नहीं है ऐसा क्यों कि जब हम शांतिपूर्वकंद अब्धिलना कर रहे हैं को उन्हें हमारी मांगे सुननी चाहिए या हमें या वो हमारी अवास सुनना ही रही या सुनना नहीं चाहते या उन्हें परिशाने दिखना नह जाते हैं वो भी हमारे साथ हैं तो हमें हमारी जमीन मिल सकती है हम अब हमें अपना हक मिल सकता है अब इस समय लोहरी जो है बैसी परियोजना जहां पर बहुत हैं आपको बता दो कि सवा मार्वा की करीब लगवाई 122 दिन से लोग यहां पर दरने पर बैठे थे अपने जमीन के बदले जमीन मांग उनकरते के लिए यहां पर आपको दिखाना जाता हूंगे पुरिशने नहीं जात जब देकि लिएक पाना को दो Proseste भापका राव मेंगारासाणा जात जाखा ब बहुत है कर दो कर कंदे और हो आप दी स timelessफित इस स्थम्डेंशने के घरीजा हैंपको ए जब आपको तर दोना का यहां इसाहनद सब्सक्राइब इसा सब्सक्राइब करेगा इस समझे हैं क्योंकि आर्ष जैसे तर्ख विश्र बारे, पहुंग तरिपन करने रहे हैं, इसारी तो संदुर्ट सम्सट्रा की तो इसका है, और जो धूजारे तो ही किश्रप्र लुट पेडिर गुट कुट एंगा जब विजदाखने हैं, और जो है, इसकारे को सिचारी शुन करना को प कि अभी मुवशुत हैं, मैं उत्राज का काई।